नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP News. मेरा नाम है अंकुर पांडे। रुक करते हैं बड़ी खबर का। भारत में G-20 शिखर सम्मेलन के मद्देनजर तैयारियां शुरू हो गई हैं। इसी के चलते दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना की अध्यक्षता में समीक्षा बैठक हुई है। इस बैठक में बुनियादी सुविधाओं को सुदृढ़ बनाने के लिए सभी पहलुओं पर मंथन किया गया और राजधानी की सड़कों और परिवहन व्यवस्था को विश्व स्तरीय बनाया जाने पर जोर दिया गया। साथ ही सड़कों का सौंदर्यीकरण, डबल डेकर बसें चलाने के साथ साथ प्रतिनिधियों और आगंतुकों के लिए होटल, रेस्टोरेंट, बाजारों को भी नए सिरे से विकसित किया जाने पर चर्चा हुई है। बता दें, इस बैठक में उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया, मंत्री कैलाश गहलोत, राजकुमार आनंद, मुख्य सचिव, पुलिस आयुक्त सहित कई वरिष्ठ अधिकारी मौजूद रहे। दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर बढ़ती भीड़ को लेकर बीते दिनों सोशल मीडिया पर कई यात्रियों ने शिकायत दर्ज की थी। इसके बाद केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया भी अचानक एयरपोर्ट के टर्मिनल तीन पर पहुंचे थे। इस मामले को लेकर आज 15 दिसंबर को केंद्रीय गृह सचिव अजय कुमार भल्ला ने गृह मंत्रालय की हाई लेवल मीटिंग बुलाई है। इस बैठक में भीड़ को काबू करने के लिए अहम फैसले लिए जा सकते हैं। जानकारी के मुताबिक बैठक नॉर्थ ब्लॉक में होगी। नागरिक उड्डयन सचिव, दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के वरिष्ठ अधिकारी, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के महानिदेशक, इंटेलिजेंस ब्यूरो प्रमुख, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के अध्यक्ष और आव्रजन विभाग के वरिष्ठ अधिकारी इस बैठक में शामिल होंगे। भारत और चीन की तवांग में हुई झड़प के बीच वायुसेना ने तैयारी तेज कर दी है। भारतीय वायुसेना की पूर्वी कमान दो दिवसीय युद्धाभ्यास करने जा रही है। ये युद्धाभ्यास असम और अरुणाचल प्रदेश सहित उत्तर पूर्व के सभी राज्यों की एयर स्पेस में किया जाएगा। इसको लेकर वायुसेना ने नो, नोटम यानी कि नोटिस टू एयरमैन भी जारी कर दिया है ताकि सिविल फ्लाइट्स और सिविल एटीसी को लड़ाकू विमानों की अधिक उड़ान को लेकर अलर्ट जारी कर दिया जाए। सूत्रों के मुताबिक इनमें असम के तेजपुर, झाबुआ और जोरहाट एयरबेस के शामिल होने की संभावना है। सुप्रीम कोर्ट कमेटी ने गुवाहाटी हाईकोर्ट के जस्टिस एन कोटेश्वर सिंह को जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख हाईकोर्ट का चीफ जस्टिस नियुक्त करने की सिफारिश की है। मुख्य न्यायमूर्ति डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली इस समिति की सिफारिश को केंद्र सरकार की मंजूरी मिलने के बाद राष्ट्रपति की ओर से अधिसूचना जारी की जाएगी। समिति ने जम्मू कश्मीर के पूर्व चीफ जस्टिस पंकज मित्तल को सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस नियुक्त करने की भी सिफारिश की है। आपको बता दें, जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख के चीफ जस्टिस अली मोहम्मद मागरे आठ दिसंबर को सेवानिवृत्त हुए थे, जिनके बाद हाई कोर्ट के जस्टिस ताशी रबस्तान को कार्यवाहक चीफ जस्टिस बनाया गया था। तो वहीं अब राष्ट्रपति की ओर से जल्द ही अधिसूचना जारी कर नए चीफ जस्टिस की नियुक्ति की जाएगी। फिलहाल बड़ी खबर में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट के लिए आप लगातार बने रहिए TNP News के साथ। नमस्कार।